प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के संदर्भ में आज हमारा लेक्चर नंबर नाइन ही होगा, लेकिन इसका पार्ट चार होगा। अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के अंतर्गत आज हम इसका चौथा भाग ले रहे हैं। जैसे कि मैंने प्रारंभ में ही बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो समकालीन परिवर्तन हुए हैं उनको हम बेहतर तरीके से समझ सकें, इसके लिए मैंने आपको वास्तव में चार भागों में विभाजित करते हुए ये सभी बातें समझाई हैं। और आज जो हम मुख्य बात ले रहे हैं वो ये ले रहे हैं कि सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा। अर्थात उन्नीस सौ इक्यानवे में जो सोवियत संघ का विघटन हुआ, जो कि वास्तविक रूप में पंद्रह गणराज्यों में विभाजित हुआ, इसका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर, विश्व व्यवस्था पर, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा, इस प्रभाव को हमें समझना है। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, सर्वप्रथम प्रतिदिन जो एक लेक्चर मैं मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं, उसकी जानकारी, सूचना आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूं आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. Dear students, प्रतिदिन हमारे लेक्चर अपलोड करने का लक्ष्य एक ही है, राजनीति विज्ञान को, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को, लोक प्रशासन को, पश्चिमी राजनीतिक विचारकों को, भारतीय राजनीतिक विचारकों को, अनुसंधान प्रविधि को, राजनीति विज्ञान से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र हैं उन सभी को मैं गंभीरता से, गहराई से, उनके अंतः स्थल तक जाते हुए, उसकी एक एक परत को उठाते हुए मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं, जिससे कि मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों को इधर उधर भटकने की कतई आवश्यकता न हो। और चूंकि राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु ने अपनी पुस्तक पॉलिटिक्स में स्पष्ट रूप में कहा था, क्या कहा था? Political science is a supreme science, political science is a master science, कि राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, एक स्वामी विज्ञान है। जब राजनीति विज्ञान एक सर्वोच्च विज्ञान है, स्वामी विज्ञान है, तो ऐसी स्थिति में हमें राजनीति विज्ञान को गंभीरता से, गहराई से समझना अति आवश्यक है। बेटा ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन, लेक्चर नंबर नौ, पार्ट नंबर चार। आज चर्चा किसकी करेंगे हम? सोवियत संघ के विघटन का प्रभाव। तो सबसे पहले तो मैं इसकी पृष्ठभूमि के रूप में आपको कुछ बताना चाहता हूं, क्या कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद में वास्तव में संपूर्ण विश्व दो गुटों में विभाजित हो जाता है, एक तरफ पूंजीवादी गुट, दूसरी तरफ साम्यवादी गुट। पूंजीवादी गुट का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका ने किया, हम्म, साम्यवादी गुट का नेतृत्व सोवियत संघ ने किया। अब दूसरे विश्व युद्ध से लेकर और उन्नीस सौ इक्यानवे तक की जो स्थिति है ये पीछे मैंने आपको समझा दी है। मतलब दूसरे विश्व युद्ध के बाद में जब ये दोनों गुट मस्तिष्क के आधार पर तनातनी कर रहे थे, इसे शीत युद्ध की संज्ञा दी गई। अब प्रारंभ में शीत युद्ध आया, उसके बाद में तनाव शैथिल्य भी आया, कुछ समय के लिए सोवियत संघ अमेरिका में कुछ सहयोग भी हुआ, लेकिन उसके बाद में पुनः फिर नया शीत युद्ध शुरू हुआ। हाँ, शीत युद्ध, तनाव शैथिल्य जिसे देतांत भी कहते हैं, और नया शीत युद्ध, इन तीनों के ऊपर मैं अलग से लेक्चर अपलोड करूंगा, जबकि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के व्यवहारिक पक्ष को मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ तो मैंने केवल संकेत मात्र किया है। अब उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है, तो सोवियत संघ का विघटन होते ही चूंकि दूसरे विश्व युद्ध के बाद में जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था थी, जो विश्व की व्यवस्था थी, जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति थी, वो दो ध्रुवों में बटी हुई थी। एक ध्रुव सोवियत संघ था और दूसरा ध्रुव कौन था? संयुक्त राज्य अमेरिका। मतलब शक्ति के दो केंद्र बने हुए थे, दो पावर सेंटर थे, टू पावर सेंटर थे, एक संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा सोवियत संघ। अब उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो वास्तव में शक्ति का एक केंद्र शक्तिहीन हो जाता है, कमजोर पड़ जाता है। ऐसी स्थिति में जो विश्व की व्यवस्था बन जाती है वह एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था बन जाती है। अर्थात सोवियत संघ के विघटन के बाद में जो विश्व की व्यवस्था का स्वरूप उभर कर सामने आता है वह एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में उभर कर सामने आता है, जिसका कि नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा ही किया जाता है। क्यों? क्योंकि सोवियत संघ का विघटन हो गया, ये पंद्रह गणराज्य विभाजित हो गया, तो एक प्रकार से हम शक्ति की दृष्टि से कहें तो ये शक्तिहीन हो जाता है और संयुक्त राज्य अमेरिका एक सुपर पावर के रूप में शेष रह जाता है, आता है। इसे ही एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी जाती है। तो प्यारों से प्यारे विद्यार्थियों, आपको इस पूरे लेक्चर को समझने के लिए ध्यान रखना है कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद में वास्तव में दो गुट बन जाते हैं, एक तरफ पूंजीवादी गुट, दूसरी तरफ यस साम्यवादी गुट। एक का नेतृत्व मतलब पूंजीवादी गुट का नेतृत्व यस कौन कर रहा है? संयुक्त राज्य अमेरिका। साम्यवादी गुट का नेतृत्व कौन कर रहा है? सोवियत संघ। एक की विचारधारा साम्यवादी विचारधारा है, दूसरे की विचारधारा पूंजीवादी विचारधारा है। एक समानता की बात करता है, दूसरा स्वतंत्रता की बात करता है। अर्थात साम्यवादी गुट समानता के ऊपर बल दे रहा है, पूंजीवादी गुट स्वतंत्रता की बात करता है। और राजनीति विज्ञान की मुख्य समस्या भी यही है क्या कि स्वतंत्रता और समानता में सामंजस्य कैसे बिठाया जाए। अगर स्वतंत्रता और समानता में से किसी भी एक के ऊपर बहुत ज्यादा बल दिया जाता है तो डेफिनेटली उसका विघटन होकर रहता है। और सोवियत संघ के विघटन का कारण यही था कि वहां पर समानता पर तो बल दिया गया लेकिन स्वतंत्रता की अनदेखी की गई। इसलिए राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों को यह बात पूर्ण रूप में समझ लेनी है जब तक हमें स्वतंत्रता और समानता में उचित सामंजस्य नहीं बिठाएंगे, हम नहीं बिठा सकते सामंजस्य, तब तक उस देश की व्यवस्था ठीक प्रकार से संचालित नहीं हो सकती। अब देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ आपके लिए डायग्राम बनाया है, समझिए। सबसे पहले तो ध्यान देंगे, चूंकि 1945 के बाद में, मतलब दूसरे विश्व युद्ध के बाद में, दो ध्रुवीय विश्व व्यवस्था उभरकर सामने आ जाती है। हैं? एक ध्रुव कौन होता है? संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा सोवियत संघ, मतलब एक पूंजीवादी गुट, दूसरा साम्यवादी गुट। जैसा कि मैंने नोट भी किया, दो ध्रुव, एक है यहाँ पर हो जाएगा सोवियत संघ और दूसरा ध्रुव है संयुक्त राज्य अमेरिका। अब चूंकि हमें अध्ययन किसका करना है, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा, हम्म, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा, विश्व राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, ये सारी शब्दावली मैंने आपको पीछे समझा दी है कि इनमें क्या कुछ अंतर है, हैं, और हम जिस विषय का अध्ययन कर रहे हैं, मतलब राष्ट्रों के बीच में संबंधों के अध्ययन के लिए जो उचित शब्दावली है उसे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहना ही श्रेष्ठ है। अतः यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, ये बात हमें समझनी है। देखिएगा बेटा, सबसे पहले तो यहाँ नोट करें आप, 1917 में समाजवादी क्रांति होती है। कहाँ पर? कहाँ पर? रूस के अंतर्गत 1917 में समाजवादी क्रांति होती है। और जैसे ही 1917 में समाजवादी क्रांति होती है तो 20वीं शताब्दी के आरंभ में, मतलब जैसे ही रूस में 1917 में समाजवादी क्रांति होती है तो 20वीं शताब्दी के आरंभ में विश्व राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का स्वरूप परिवर्तित हो जाता है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का स्वरूप बदल जाता है। ठीक इसी प्रकार से 20वीं शताब्दी के अंतिम दशक में, उन्नीस सौ इक्यानवे में अंतिम दशक में सोवियत संघ का विघटन हो जाता है। और जब विघटन हो जाता है तो वास्तविक रूप में 20वीं शताब्दी के अंतिम दशक में विश्व राजनीति में पुनः गहन परिवर्तन हो जाता है। जैसे कि मैंने नोट भी किया, अंतिम दशक में विघटन होता है सोवियत संघ का और विश्व राजनीति में पुनः परिवर्तन होता है। जैसे कि 20वीं शताब्दी के आरंभ में जब समाजवादी क्रांति होती है रूस में उन्नीस सौ सत्रह में, तो विश्व व्यवस्था का स्वरूप बदल जाता है। वैसे ही सोवियत संघ के विघटन के बाद में भी विश्व राजनीति का स्वरूप परिवर्तित हो जाता है। ये दोनों बातें आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में एक बात ध्यान रखेंगे कि 31 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को क्या होता है <clears throat> कि सोवियत संघ का जो ध्वज है उस ध्वज को हटा दिया जाता है और रूस अपना स्वयं का ध्वज फहरा देता है। मतलब 31 दिसंबर को ये अपना ध्वज फहरा देता है और 26 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत संघ का विघटन हो गया था। और वास्तव में जो सोवियत संघ का विघटन होता है ये 15 गणराज्यों के रूप में अस्तित्व में आता है। पंद्रह गणराज्य मतलब पंद्रह राज्यों में ये विभाजित हो जाता है। अब डेफिनेटली जब ये विभाजित हो जाता है तो फिर ऐसी स्थिति में आप स्वयं देख सकते हैं कि सोवियत संघ की जो शक्ति है वह कमजोर पड़ेगी या नहीं, फीकी पड़ेगी या नहीं, निश्चित रूप में कमजोर पड़ेगी। तो जैसे ही उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन होता है तो एकमात्र सुपर पावर सर्वोच्च शक्ति शेष रह जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका। अब चूंकि दूसरी विश्व युद्ध के बाद विश्व व्यवस्था दो ध्रुवीय थी, दो ध्रुव बने हुए थे शक्ति के, अब सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो ऐसी स्थिति में सर्वोच्च शक्ति शेष रह जाती है एक, कौन? संयुक्त राज्य अमेरिका। इसलिए इसे नाम दिया गया एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था, क्योंकि शक्ति का केंद्र एक रह गया, कौन रह गया? संयुक्त राज्य अमेरिका। इसलिए इसे क्या नाम दिया गया? एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था। जबकि उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले की जो व्यवस्था थी उसे क्या नाम दिया गया था? दो ध्रुवीय या द्विध्रुवीय विश्व व्यवस्था। समझ गए हैं? क्योंकि सोवियत संघ शक्तिहीन हो जाता है, ऐसा नहीं कि पूर्ण शक्तिहीन हो गया, मैं आगे बताऊंगा अभी आपको, लेकिन डेफिनेटली अमेरिका की बनिस्बत यदि तुलना करते हैं तो सोवियत संघ शक्तिहीन हो जाता है, क्योंकि ये पंद्रह टुकड़ों में बढ़ जाता है और रूस इसका उत्तराधिकारी राज्य बन जाता है। हालांकि रूस के अंतर्गत इसकी सोवियत संघ की तीन बटा चार, तीन चौथाई जनसंख्या, भू क्षेत्र है, इसी के साथ मैंने जैसा नोट भी किया है, है परमाणु शस्त्र इसके हिस्से में आ जाते हैं, रूस के हिस्से में। हम्म, तो इसका मतलब डेफिनेटली रूस इतना ज़्यादा नहीं कि बिल्कुल शक्तिहीन होगा, लेकिन यदि तुलना की जाए तो निश्चित रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका एक सुपर पावर के रूप में शेष रह जाता है और पूरे विश्व का जो प्रभुत्व करता है वह संयुक्त राज्य अमेरिका करता है, इसलिए इसे एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी गई। तो इसका मतलब ये हो गया कि सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर यह प्रभाव पड़ा कि विश्व की व्यवस्था पूर्ण रूप में बदल गई और जो विश्व की व्यवस्था थी वह द्विध्रुवीय अर्थात दो ध्रुवों के स्थान पर एक ध्रुवीय व्यवस्था के रूप में, क्या एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में उभरकर सामने आती है। भाई उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले विश्व में दो ध्रुव बने हुए थे शक्ति के, दो केंद्र बने हुए थे, एक सोवियत संघ, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका। लेकिन सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में होते ही संयुक्त राज्य अमेरिका एक अकेला सर्वोच्च शक्ति के रूप में शेष रह जाता है। इसे ही बेटा एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी जाती है। ठीक है बेटा, अब इसके बाद मैंने यहाँ नोट किया है, क्या आप इसको समझेंगे? यस, संपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सामान्य रूप से और एशिया तथा यूरोप की राजनीति में गहन तथा तीव्र परिवर्तन हुए। ध्यान दीजिएगा, मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है तो डेफिनेटली जो विश्व की व्यवस्था है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है, अंतर्राष्ट्रीय जो संबंधों का स्वरूप है, वह एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में उभरकर सामने आता है। और जैसे ही एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का स्वरूप उभरकर सामने आता है तो निश्चित रूप में संपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में परिवर्तन आया। और इसी के साथ में ना केवल संपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बल्कि सामान्य रूप से एशिया तथा यूरोप की राजनीति में गहन तथा तीव्र परिवर्तन आए।
एशिया और यस, एशिया और यूरोप की राजनीति में गहन तथा तीव्र परिवर्तन आए। किसके कारण? सोवियत संघ के विघटन होने के कारण। यस बेटा, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं, ध्यान दें बेटा, जो ये सोवियत संघ का विघटन होता है उन्नीस सौ इक्यानवे में, हम्म, वैसे इसकी डेट जो मानी जाती है छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे मानी जाती है। इकतीस दिसंबर को क्या होता है कि सोवियत संघ का जो ध्वज था वो हटा दिया जाता है, रूस अपना ध्वज उसके स्थान पर फहराता है। तो ध्यान दें, अब जो विघटन होता है, ये विघटन भी वास्तविक रूप में दो प्रकार से होता है, एक पूर्ण विघटन, दूसरा आंशिक विघटन। ये भी नोट करना है आपको, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में ये बात पूछ ली जाती है तो विद्यार्थी भ्रमित हो जाते हैं। पूर्ण विघटन और आंशिक विघटन, दो रूपों में ये विघटन होता है। किसका? सोवियत संघ का। पूर्ण विघटन का मतलब क्या है कि संघ का अस्तित्व ही मिट गया, मतलब सोवियत संघ का अस्तित्व ही मिट गया। क्यों मिट गया? क्योंकि ये पंद्रह गणराज्यों में विभाजित हो जाता है। ठीक है बेटा, मतलब पंद्रह जो गणराज्य हैं वो स्वतंत्र रूप में अस्तित्व में आते हैं। कहाँ? विश्व पटल पर, विश्व परिदृश्य पर। ठीक है, आंशिक रूप में भी विघटन होता है। क्यों होता है? क्योंकि रूस सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बना और तीन चौथाई, तीन बटे चार, तीन चौथाई जनसंख्या, भूक्षेत्र और परमाणु शस्त्र इसके हिस्से में आ जाते हैं। किसके हिस्से में आ जाते हैं? रूस के हिस्से में आ जाते हैं। इसलिए रूस इतना ज्यादा शक्तिहीन भी नहीं बना। अतः कहा जा सकता है कि यह आंशिक विघटन ही था। क्यों? क्योंकि रूस फिर भी शक्तिशाली बना हुआ है। आज भी हम देखते हैं तो रूस शक्तिशाली है। ये बात सत्य है कि भाई अमेरिका के बनिस्बत उस समय यदि रूस की तुलना की जाए सोवियत संघ के विघटन होने के बाद में, तो डेफिनेटली रूस इतना शक्तिशाली नहीं था जितना कि अमेरिका। लेकिन हाँ, फिर भी रूस शक्तिशाली रहा। क्यों रहा? क्योंकि तीन चौथाई जनसंख्या इसके हिस्से में आ जाती है, तीन चौथाई भूक्षेत्र इसके हिस्से में आ जाता है, भूभाग, और तीन चौथाई परमाणु शस्त्र इसके हिस्से में आ जाते हैं। तो ये कहा जा सकता है कि एक प्रकार से आंशिक विघटन ही था। ठीक है, तो दो हो गए, पूर्ण विघटन और आंशिक विघटन, मतलब सोवियत संघ के विघटन को भी दो भागों में बांट दिया गया है। इसके बाद ही मैंने यहाँ लिखा है बेटा, ध्यान दें कि रूस परमाणु चाबी का स्वामी भी बन गया। मतलब निश्चित रूप में चूंकि जैसे सोवियत संघ का विघटन होता है तो रूस के हिस्से में तीन चौथाई परमाणु शस्त्र आ जाते हैं, तीन चौथाई जनसंख्या आ जाती है, तीन चौथाई भूक्षेत्र मतलब जो है भौगोलिक क्षेत्र आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में रूस परमाणु चाबी का स्वामी भी बन गया। लेकिन इसके साथ में कमी क्या रह गई, क्या आगे बताएंगे हम कि ये सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य भी बना और इसके साथ में इसको वीटो पावर भी मिली। तो इस दृष्टि से तो शक्तिशाली रहा। फिर से बता रहा हूं मैं कि रूस परमाणु चाबी का स्वामी भी बन गया और सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता भी इसे प्राप्त हुई और इसको वीटो पावर भी दिया गया, निषेधाधिकार का अधिकार भी इसको दिया गया। तो यहाँ पर यदि देखा जाए तो वास्तव में इस आधार पर कह सकते हैं कि पूर्ण विघटन नहीं हुआ है सोवियत संघ का, बल्कि आंशिक विघटन हुआ है। क्यों? क्योंकि किसी न किसी रूप में इसके पास शक्ति शेष रही है। वैसे भी देख सकते हैं आप, सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य रूस रहा, वीटो पावर भी इसके पास में है और परमाणु चाबी का स्वामी बना हुआ है, क्योंकि तीन चौथाई परमाणु शस्त्र इसके हिस्से में आ गए। लेकिन हुआ क्या, अब मैंने यहाँ लिखा है लेकिन निम्न तत्वों के कारण रूस ने अपने आप को कमजोर निर्भर पाया। अब इस सेंटेंस के आधार पर देखिए तो रूस वास्तव में शक्तिशाली सोवियत संघ का विघटन होने के बावजूद भी बना हुआ है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे तत्व हैं जिनके कारण रूस ने अपने आप को कमजोर और मतलब जो है अमेरिका के ऊपर एक प्रकार से निर्भर पाया। ठीक है, ध्यान दें। नंबर एक, कमजोर आर्थिक व्यवस्था। कमजोर आर्थिक व्यवस्था निश्चित रूप में सोवियत संघ का विघटन होने के बाद में जो रूस की अर्थव्यवस्था थी वह कमजोर हुई। क्यों हुई? क्योंकि निश्चित रूप में तीन चौथाई हिस्सा तो इसके हिस्से में आ गया, लेकिन फिर भी जो है इसके आर्थिक संसाधन अन्य गणराज्यों के अंतर्गत चले जाते हैं। तो इसकी कमजोर आर्थिक व्यवस्था के कारण रूस ने अपने आप को कमजोर पाया। दूसरा, नई राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति और क्षेत्र अभी निश्चित नहीं हो पाया था। मतलब रूस अपने आप को इसलिए भी कमजोर पा रहा था कि नई राजनीतिक व्यवस्था, न्यू पॉलिटिकल सिस्टम, नई राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति और क्षेत्र अभी निश्चित नहीं हो पाया था, ये भ्रम में था, इस कारण भी जो है ये अपने आप को कमजोर पाता है। तीसरा है पड़ोसी राज्यों से संबंधों का निर्धारण करना था। चूंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन होता है, उत्तराधिकारी के रूप में रूस आता है, तो ऐसी स्थिति में रूस को पड़ोसी राज्यों से अपने संबंधों का भी निर्धारण करना था और संबंधों का निर्धारण करना था तो किसके साथ कैसे संबंध स्थापित करने, यह भी इसके सामने एक समस्या बनी हुई थी, इसलिए अपने आप को कमजोर पा रहा था। चौथा कारण है रूसी संसद तथा राष्ट्रपति येल्त्सिन, ध्यान दें बेटा, रूसी संसद तथा राष्ट्रपति येल्त्सिन में शक्ति संघर्ष चला हुआ था और जब शक्ति संघर्ष चला हुआ था ऐसी स्थिति में उन्नीस सौ तिरानवे में सेना ने संसद के विरुद्ध सैनिक कार्यवाही की। ऐसी स्थिति में भी यहाँ वास्तविक रूप में रूस अपने आप को कमजोर पा रहा है। पांचवा है रूस ने अपनी प्राथमिकताएं अभी निश्चित करनी थी, मतलब रूस को अपनी विदेश नीति की जो प्राथमिकताएं थी, विदेश नीति को निर्धारित करना था, वास्तविक रूप में यह भी इसके सामने एक समस्या थी, तो इस कारण भी अपने आप को कमजोर पा रहा है। छठा है अमेरिका विश्व व्यवस्था में अपना प्रभुत्व जमाए हुए था। अब छठी जो समस्या थी इसके सामने वो ये थी जिसके कारण अपने आप को कमजोर पा रहा था कि अमेरिका विश्व व्यवस्था में अपना प्रभुत्व जमाए हुए था। मतलब रूस के सामने समस्या थी कि डेफिनेटली विश्व व्यवस्था में संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रभुत्व था, इसमें नो डाउट कोई संदेह नहीं है, क्योंकि एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था उभरकर सामने आ गई थी, तो इस कारण भी सोवियत संघ के अंतर्गत जो रूस है उत्तराधिकारी बना, वह रूस अपने आप को कमजोर पा रहा है। और सातवां कारण, लाल सेना तथा परमाणु शस्त्रों पर नियंत्रण के संबंध में रूस के अन्य पड़ोसी राज्यों से मतभेद थे।
और इस तत्व ने भी रूसी शक्ति को सीमित बनाए रखा था। मतलब रूस अपने आप को इस कारण भी कमजोर पा रहा था कि इस कारण कि परमाणु शस्त्रों पर नियंत्रण के संबंध में रूस के अन्य पड़ोसी राज्यों से मतभेद थे और इस मतभेद के कारण भी रूस की शक्ति को एक प्रकार से इस तत्व ने सीमित बनाए रखा। और आठवां, सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट तो इसे मिल गई, किसको? <laughs> रूस को, लेकिन अमेरिका प्रभुत्व वास्तविक रूप में सुरक्षा परिषद पर बना रहा, इस कारण भी जो है रूस अपने आप को कमजोर पा रहा है। और नौवां कारण है, एक ध्रुवीय संरचना अस्तित्व में आई थी और अमेरिका शक्ति को चुनौती देना रूस के लिए सरल नहीं था। क्या देखो, मूल जो बिंदु बन रहा है वो यही है कि सोवियत संघ के विघटन के बाद में एक ध्रुवीय संरचना या एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था अस्तित्व में आई थी और इसका मतलब जो भावार्थ है वो यही कि संयुक्त राज्य अमेरिका एक सुपर पावर के रूप में सामने आ जाता है, एक अकेला सुपर पावर सर्वोच्च शक्ति बन बैठा। ऐसी स्थिति में रूस के लिए चुनौती था, क्या था कि अमेरिका की शक्ति को वास्तविक रूप में चैलेंज करना, चुनौती देना इतना सरल नहीं था। ठीक है, तो इन नौ इन नौ तत्वों के कारण वास्तविक रूप में रूस अपने आप को कमजोर पाता है, निर्भर पाता है। ठीक है बेटा, तो ये सभी जो पॉइंट्स हैं आपको नोट करने हैं, क्योंकि जब तक ये नहीं समझेंगे तब तक आप जो आगे मैं बात समझाने वाला हूँ कि सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा, इसको भी मैं बिंदु के माध्यम से समझाऊंगा, जिसमें कि मैंने आठ बिंदु नोट किए हैं। अब आप आठ इन आठ बिंदु के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के ऊपर सोवियत संघ के विघटन का क्या प्रभाव पड़ा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर, विश्व राजनीति पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, इसको आसानी से समझ सकते हैं। वैसे मूल जो बात है वो यही है कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में जो विश्व की व्यवस्था का स्वरूप उभर कर सामने आता है वह एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में सामने आता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। बाकी जो महत्वपूर्ण बातें मैंने सारी यहाँ पर नोट कर दी है। चलिए नंबर एक, सोवियत संघ के विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा। नंबर एक है शीत युद्ध का अंत। बेटा उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है तो सोवियत संघ का विघटन होते ही शीत युद्ध का भी अंत हो जाता है, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के बाद में जो शीत युद्ध चला हुआ था सोवियत संघ और अमेरिका के बीच में, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन होती शीत युद्ध, मतलब अमेरिका और सोवियत संघ में जो तनातनी चली हुई थी, जो स्नायु युद्ध चला हुआ था, जो मस्तिष्क के माध्यम से युद्ध लड़ा जा रहा था, कागज के गोला बारूद से युद्ध लड़ा जा रहा था, वास्तविक रूप में समाप्त हो जाता है। ठीक है बेटा। दूसरा, एक ध्रुवीय व्यवस्था का उदय। सोवियत संघ का विघटन होते ही संयुक्त राज्य अमेरिका सुपर पावर सर्वोच्च शक्ति के रूप में शेष रह जाता है। ऐसी स्थिति में विश्व की जो व्यवस्था है वह एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में उभरकर सामने आती है। इसलिए मैंने नोट किया है एक ध्रुवीय व्यवस्था का उदय, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका एक सुपर पावर के रूप में शेष रह जाता है। ठीक है, जबकि इससे पहले इक्यानवे से पहले दो शक्ति के केंद्र थे, एक तरफ सोवियत संघ, दूसरी तरफ संयुक्त राज्य अमेरिका। लेकिन सोवियत संघ के विघटन होते ही संयुक्त राज्य अमेरिका एक सुपर पावर के रूप में शेष रह जाता है। इसे ही एक ध्रुवीय व्यवस्था कहा जाता है। अतः आप कह सकते हैं कि सोवियत संघ के विघटन का यह प्रभाव पड़ा कि एक ध्रुवीय व्यवस्था का उदय हुआ, जिसे कि एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी जाती है। तीसरा है विचारधारात्मक एकल ध्रुवीकरण। बेटा ध्यान देंगे, अब जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता था, ऐसी स्थिति में विचारधारात्मक एकल ध्रुवीकरण होगा। मतलब चूंकि विचारधाराओं की लड़ाई थी ये, तो भाई एक तरफ साम्यवादी विचारधारा, दूसरी तरफ पूंजीवादी विचारधारा। साम्यवादी विचारधारा का नेतृत्व सोवियत संघ कर रहा था, यस, पूंजीवादी विचारधारा का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। अब सोवियत संघ का विघटन होगा, विघटन होगा तो ऐसे में क्या हुआ, साम्यवादी विचारधारा धीरे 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 कमजोर पड़ती चलेगी, फीकी पड़ती चलेगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, विचारधारात्मक एकल ध्रुवीकरण, मतलब विचारधारा का भी एक ध्रुवीकरण होता चला गया। कैसे? जैसे संपूर्ण विश्व के अंतर्गत उदारवाद, उदारीकरण, लोकतंत्रीकरण और विकेंद्रीकरण को स्वीकार किया गया, इसे ही आप विचारधारात्मक एकल ध्रुवीकरण की संज्ञा दे सकते हैं। तो ये सोवियत संघ के विघटन के कारण हुआ। चौथा है यूरोपीय राजनीति में परिवर्तन, अर्थात सोवियत संघ के विघटन का जो चौथा प्रभाव पड़ा वो ये पड़ा कि यूरोपीय राजनीति में भी परिवर्तन आया। क्या परिवर्तन आया कि पूर्वी और पश्चिमी यूरोप में सहयोग हुआ, जबकि सोवियत संघ के विघटन से पहले वास्तव में पूर्वी और पश्चिमी यूरोप में सहयोग नहीं था। अगला, यूरोपीय समुदाय तथा अमेरिका में आर्थिक शीत युद्ध छिड़ सकता है, इसकी संभावना है, मतलब सोवियत संघ के विघटन के बाद में संभावना बनी है। छठ, पांचवा इसका जो प्रभाव है वह है केंद्रीय एशिया में कट्टरवाद का उदय, अर्थात वास्तविक रूप में चूंकि जैसे सोवियत संघ का विघटन होता है तो सोवियत संघ के जो छह गणतंत्र हैं, जो छह गणतंत्र हैं, छह राज्य हैं, छह गणतंत्रों ने इस्लामिक, इस्लामिक विचारधारा या इस्लामिक कट्टरवाद को अपनाया। किसने? छह गणतंत्रों ने। अब इसका क्या प्रभाव होता है कि केंद्रीय एशिया तथा पश्चिमी एशिया के आठ तथा पाकिस्तान ने मिलकर आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना की, जिसे कि ईसीओ की संज्ञा दी जाती है। अब देखो समस्या यहाँ ये आई कि वास्तव में जो इस्लामिक कट्टरवाद का अस्तित्व होता है तो इसके ऊपर अंकुश लगाना आवश्यक था। ये अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के सामने एक मुख्य समस्या आई। तो आप कह सकते हैं कि केंद्रीय एशिया में कट्टरवाद का उदय हुआ, किसके कारण? सोवियत संघ के विघटन के कारण, जिसे कि इस्लामिक कट्टरवाद की संज्ञा दी जाती है। छठा प्रभाव पड़ा एशिया की राजनीति में परिवर्तन, अर्थात सोवियत संघ के विघटन के कारण संपूर्ण एशिया की राजनीति में परिवर्तन आया। और ये परिवर्तन क्या आता है? परिवर्तन ये आता है कि वास्तविक रूप में जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है तो ऐसी स्थिति में संयुक्त राज्य अमेरिका भारत जैसे राष्ट्र राज्यों के साथ मधुर संबंध बनाने का प्रयास कर रहा है। और इसी के साथ में वास्तविक रूप में देखा जाए तो चीन एशिया में अपनी स्थिति को दृढ़ करने में लगा हुआ है, मजबूत करने में लगा हुआ। आज आप स्वयं देख सकते हैं, आज भी अगर आप देखें अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन करेंगे तो चीन एशिया में अपनी स्थिति को मजबूत करने में लगा हुआ है, मगर भारत किसी से कम नहीं है। भारत आज प्रत्येक स्थिति से मजबूत है। जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री आज कह भी रहे हैं कि हम एक आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करेंगे। तो डेफिनेटली जैसा कि अरस्तु ने अपनी पुस्तक पॉलिटिक्स में आत्मनिर्भर नगर राज्य की बात की थी, तो आज हमारे प्रधानमंत्री उसी ही शब्दावली को दूसरे रूप में कह रहे हैं कि एक आत्मनिर्भर राष्ट्र राज्य अर्थात भारत का निर्माण होकर ही रहेगा। भाई उस समय सिटी स्टेट थे अरस्तु के ज़माने में, आज राष्ट्र राज्य हैं। तो मूल जो मैं ये कहूँगा कि एक प्रकार से चिंतन और मनन की जो प्रक्रिया होती है, मूल शब्दावली तो वही होती है, लेकिन उस पर चलता रहने वाला चिंतन मनन चिंतन मनन बदलता रहता है। तो उस समय राष्ट्र राज्य नहीं थे, आज राष्ट्र राज्य हैं, उस समय नगर राज्य थे। तो ये डिफरेंस है। बाकी उस समय भी आत्मनिर्भरता की बात की जा रही थी, आज भी आत्मनिर्भरता की बात की जा रही है, विशेषकर भारत के संदर्भ में। और चाहे दुनिया का कोई भी राष्ट्र राज्य क्यों ना हो, सभी ये चाहते हैं कि हम आत्मनिर्भर बने। सातवां है सोवियत संघ के विघटन के बाद नाम। नाम मतलब गुट निरपेक्षता, गुट निरपेक्षता, गुट निरपेक्ष आंदोलन, गुट निरपेक्षता नाम, ठीक है। तो सोवियत संघ के विघटन के बाद जो नाम है इसकी भूमिका में भी कुछ परिवर्तन आता है। क्या परिवर्तन आता है कि जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है, चूंकि इससे पहले तो जो नाम था वह अपनी भूमिका को बढ़ा चढ़ाकर अदा कर रहा था, लेकिन जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हो जाता है तो ऐसी स्थिति में फिर क्या होता है कि गुट निरपेक्षता की कार्यशीलता में कमी आ जाती है। क्या आ जाती है? इसकी कार्यशीलता में फिर कमी आ जाती है। बस इतना ही ध्यान रखेंगे, बाकी गुट निरपेक्षता के ऊपर मैं अलग से लेक्चर अपलोड करूंगा। आठवां है सोवियत संघ का विघटन तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नियो। नियो का मतलब होता है N I N I E O, मतलब नई अंतर्राष्ट्रीय, नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था। तो आप नोट करेंगे यहाँ पर सोवियत संघ का विघटन तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था और शस्त्र नियंत्रण की संभावनाएं। ध्यान दीजिएगा, मतलब सोवियत संघ के विघटन का ये भी प्रभाव पड़ा कि एक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था उभरकर सामने आएगी और शस्त्र नियंत्रण भी होगा, ये एक संभावना जताई गई। लेकिन यदि प्रैक्टिकल में देखा जाए, व्यवहार में देखा जाए, तो आज जैसा मैंने लिख भी दिया यहाँ पर कि आज वास्तव में ना तो नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था उभरकर सामने आई है और ना ही शस्त्रों के ऊपर पूर्ण नियंत्रण हो पाया है। फिर मैंने आगे लिखा यहाँ उत्तर दक्षिण वार्ता द्वारा नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की प्राप्ति की मांग पीछे रह गई है। भाई ये तो ठीक है कि सोवियत संघ के बाद में ये मतलब संभव लग रहा था कि भाई एक नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था उभरकर सामने आएगी, लेकिन उत्तर दक्षिण, उत्तर मतलब विकसित, दक्षिण मतलब विकासशील, तो उत्तर दक्षिण, भाई उत्तर मतलब विकसित देश, दक्षिण मतलब विकासशील देश, तो उत्तर दक्षिण वार्ता द्वारा नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की प्राप्ति की मांग बहुत पीछे रह गई है। और वैसे देखा जाए तो शस्त्र नियंत्रण की जो संभावना थी, आज शस्त्र नियंत्रण भी नहीं हो पाया है। संपूर्ण विश्व प्रयास भी कर रहा है कि कैसे भी हो निशस्त्रीकरण को अपनाया जाए, हम्म, शस्त्रों को नियंत्रण में लाया जाए, विश्व में शांति की स्थापना की जाए, है शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के आधार पर सभी राष्ट्र राज्यों को अपना व्यवहार करना चाहिए, जिससे कि वास्तविक रूप में दुनिया में शांति स्थापित हो, युद्ध ना हो। ठीक है बेटा, तो ये आठ है प्रभाव इसके पढ़े हैं। इसके बाद मैंने बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ तीन बिंदु के माध्यम से नोट किए, वन टू थ्री।
वन टू थ्री नोट करिए अब इसको, देखिएगा। तीसरी दुनिया की पश्चिम के विकसित देशों पर नव उपनिवेशिक निर्भरता लगातार बनी हुई है। मतलब सोवियत संघ के विघटन के बाद में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो परिवर्तन आता है, उस परिवर्तन में सबसे महत्वपूर्ण यही है कि तीसरी दुनिया की, मतलब तीसरी दुनिया मतलब जो विकासशील देश है, ठीक है, तीन दुनिया ने एक तरफ पूंजीवादी गुट की दुनिया होगी, दूसरी तरफ साम्यवादी गुट की दुनिया होगी, तीसरी तरफ विकासशील देश होगी, तीन दुनिया होगी। तो तीसरी दुनिया की पश्चिम के विकसित देशों पर नव उपनिवेशिक निर्भरता लगातार बनी हुई है। मतलब आर्थिक दृष्टि से जो विकासशील देश हैं विकसित देशों पर निर्भर बने हुए हैं, ये बात सत्य है। लेकिन विकासशील देश अब दक्षिण दक्षिण सहयोग द्वारा, दक्षिण दक्षिण मतलब विकासशील विकासशील देशों में आपस में सहयोग के द्वारा, दक्षिण दक्षिण मतलब विकासशील विकासशील देश दक्षिण दक्षिण सहयोग के द्वारा आर्थिक विकास को समझने लगे हैं। अर्थात आज जो विकासशील देश हैं इस बात को समझ रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को भी इस आधार पर स्थापित कर रहे हैं कि वे सभी विकासशील देश एक दूसरे का सहयोग करें। दक्षिण दक्षिण सहयोग कहा जाता है इसको, ठीक है बेटा। तो दक्षिण दक्षिण सहयोग के द्वारा आर्थिक विकास को समझने लगे हैं ये देश। और इसके लिए अब नाम, नाम मतलब गुटनिरपेक्षता, नाम जी पंद्रह, ग्रुप पंद्रह, जी चौबीस, ग्रुप चौबीस, जी सतहत्तर और अंकटाड, ये क्षेत्रीय संगठन है। इन क्षेत्रीय संगठनों के ऊपर ये निर्भर रहने लगे हैं। अर्थात वास्तविक रूप में ये आर्थिक विकास के लिए अपने अपने जो है समूह बना रहे हैं। कौन? दक्षिण दक्षिण अर्थात विकासशील देश ही आपस में एक दूसरे का सहयोग करने के लिए ग्रुप अर्थात जो समूह होते हैं उनका निर्माण कर रहे हैं। और ये इनके ऊपर इन इनको क्षेत्रीय संगठन कहते हैं, इन क्षेत्रीय संगठन के ऊपर निर्भर बने हुए हैं। तो डेफिनेटली ये कहा जा सकता है कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये भी एक परिवर्तन आया है। नेक्स्ट, ये नए विकास, अब जो ये नए विकास हो रहे हैं, कौन से विकास कि भाई शांतिपूर्ण सह अस्तित्व किया जाए, हम्म, निशस्त्रीकरण किया जाए, विसैनिकरण किया जाए। इसके बाद ये बोला जा रहा है कि ये नए विकास वास्तव में सकारात्मक और नकारात्मक विशेषता बने हुए हैं। मतलब ये जो नए विकास हुए हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में, जो आपने पीछे देखे हैं, इससे क्या है कि दो प्रभाव हुए हैं, एक तो सकारात्मक, दूसरा नकारात्मक। सकारात्मक प्रभाव तो ये हुआ, क्या हुआ कि भाई शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को अपनाया जाए, निशस्त्रीकरण के ऊपर बल दिया जाए, शस्त्र नियंत्रण किया जाए। और नकारात्मक विशेषता ये रही कि वास्तविक रूप में यदि देखा जाए तो आज भले ही भले ही संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कर दी गई है 1945 में और सुरक्षा परिषद में पाँच सदस्य स्थायी हैं, दस अस्थायी हैं, लेकिन डेफिनेटली देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि सुरक्षा परिषद का भी लोकतंत्रीकरण नहीं हुआ है। और वैसे भी देखा जाए तो आज निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण के जो प्रयास किए जा रहे हैं वो भी विफल रहे हैं। तो एक तरफ सकारात्मक और दूसरी तरफ नकारात्मक विशेषता बनी है किसके, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की। फिर मैंने तीसरा लिखा है, आज सभी राज्य उदारवाद, उदारीकरण, लोकतंत्रीकरण, बाजार अर्थव्यवस्था, विकास, मानव अधिकार, निशस्त्रीकरण, विपरमाणुकरण, विकेंद्रीकरण की बातें कर रहे हैं। मतलब सोवियत संघ के विघटन का निष्कर्ष रूप में जो प्रभाव पड़ा वो अंतिम तीसरे बिंदु में यहाँ आप नोट कर सकते हैं। क्या कि आज सभी राज्य, आज के दौर में यदि हम देखें तो आज दुनिया के सभी राज्य उदारवाद, उदारवाद केंद्र बिंदु स्वतंत्रता होता है ना, उदारवाद, उदारीकरण, लोकतंत्रीकरण, बाजार अर्थव्यवस्था, विकास, मानवाधिकार, निशस्त्रीकरण, विपरमाणुकरण। निशस्त्रीकरण का मतलब पूर्ण रूप में शस्त्रों को समाप्त कर दिया जाए। विपरमाणुकरण किसी भी रूप में परमाणु नहीं हो किसी भी राष्ट्र राज्य के पास में, तो निशस्त्रीकरण, विपरमाणुकरण, विकेंद्रीकरण की बातें करें। विकेंद्रीकरण शक्ति का विभाजन, बंटवारा, शक्ति का एक केंद्र नहीं हो। विकेंद्रीकरण वैसे भी देखें तो आज वास्तव में धीरे धीरे एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था के स्थान पर बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था उभर कर सामने आ रही है। शक्ति के अनेकों केंद्र बनते जा रहे हैं। भारत भी किसी से कम नहीं है, चीन भी किसी से कम नहीं है, जापान भी किसी से कम नहीं है, रूस भी किसी से कम नहीं है। तो शक्ति के अनेकों केंद्र उभर कर सामने आ रहे हैं। इसे ही एक प्रकार से बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी जाती है, जिसे कि यहाँ विकेंद्रीकरण कहा जा रहा है। तो विकेंद्रीकरण की बातें कर रहे हैं, मतलब आज सभी राष्ट्र राज्य इन बातों के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, इन बातों की जो चर्चा की जा रही है। तो आप ये कह सकते हैं कि सोवियत संघ के विघटन का ही प्रभाव है। अब इन सभी बातों के आधार पर आप समझ गए होंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हुआ तो इस विघटन का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा। मुझे पूरा विश्वास है आप ये सभी बातें ठीक से समझ गए होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.